नमस्कार दोस्तों, मैं अनुराग कुमार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने शो पाँच का पंच में। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसा कि लिखा हुआ है, जीतने वाले कुछ अलग चीज़ें नहीं करते, चीज़ों को अलग तरह से करते हैं। ठीक है दोस्तों, आप ऐसी जानकारी के लिए हमारे फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, पिंस्टर या ट्विटर को देख सकते हैं। आपको रोज़ नई नई जानकारियाँ मिलती रहेंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला प्रश्न, चीन भारत के किस पड़ोसी देश के साथ वन बेल्ट वन रोड के अंतर्गत सुरंगी रोड बनाने जा रहा है? दोस्तों ऑप्शन आपके पास चार है, नेपाल, पाकिस्तान, भूटान या तजाकिस्तान। चलिए इसका जवाब देते हैं। हाल में ही चीन नेपाल, जैसा कि आप देख रहे हैं नेपाल, ये सुरंग कहाँ से कहाँ बनेगी? ये तिब्बत के जिलोंग, तिब्बत के जिलोंग से लेकर काठमांडू तक तकरीबन 126 किलोमीटर लंबी सुरंग बनाने जा रहा है। ठीक है, इसमें चीन मदद करेगा नेपाल की। तो दोस्तों कहीं ना कहीं ये आगे चल के भारत के लिए खतरा हो सकता है। क्यों? क्योंकि भारत जो काठमांडू से जो सड़क सेवाएं हैं वो भारत से लगी हुई हैं। ठीक है, अब थोड़ी और जानकारी नेपाल के पीएम, जैसा कि आप सबको पता है, मैं हमेशा बताता रहता हूं, केपी शर्मा ओली। नेपाली रुपया वहां की मुद्रा है और भाषा क्या बोली जाती है? नेपाली। ठीक है दोस्तों, चलिए हम अब आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, रूस अपनी कोरोना की वैक्सीन स्पुतनिक वी जो हाल में इसने लॉन्च की है, इसके तीसरे चरण का ट्रायल किस देश में अक्टूबर से शुरू करने जा रहा है? दोस्तों तीसरे चरण का ट्रायल किस देश में अक्टूबर से शुरू करने जा रहा है? ऑप्शन है भारत, फिलीपींस, इंडोनेशिया या मलेशिया। चलिए इसका सही जवाब जानते हैं। इसका सही जवाब है फिलीपींस। ठीक है दोस्तों, अगर हम फिलीपींस की बात करें तो राजधानी इसकी क्या है? मनीला। भाषा फिली, क्या दोस्तों, फिलीपीनो बोली जाती है या फिर अंग्रेजी। ठीक है, इसके राष्ट्रपति कौन है? रोड्रिगो दुर्तर्ते। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना इस चीज को। और मुद्रा यहाँ चलती है पेसो। अगर इसकी आज़ादी की बात करें तो इसको स्पेन से आज़ादी मिली थी 12 जून अठारह सौ अट्ठानवे में और यूनाइटेड स्टेट्स से आज़ादी मिली थी 4 जुलाई 1946 को। ठीक है दोस्तों, और अगर स्पुतनिक नाम देखें तो रूस ने अपने पहले सैटेलाइट के नाम पर इस वैक्सीन का नाम रखा है। ठीक है दोस्तों, इस वैक्सीन को किसने बनाया है? इस वैक्सीन को रूस के रक्षा मंत्रालय, रूस के रक्षा मंत्रालय के साथ समन्वय में गमलेया, गमलेया शोध संस्थान ने बनाया है। ठीक है दोस्तों, इस चीज को ध्यान रखना। चलिए आगे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। 21वीं सदी के टैक्स सिस्टम की नई व्यवस्था, पारदर्शी कराधान, ईमानदार का सम्मान के लिए तीन बड़े रिफॉर्म कौन-कौन से हैं? ठीक है दोस्तों, faceless assessment, tax payer charter, faceless appeal या उपरोक्त तीनों। तो इसका जवाब होगा उपरोक्त तीनों। अब ये तीनों चीजें हैं क्या, चलिए आगे जानते हैं। फेसलेस असेसमेंट, आप जिस शहर में रिटर्न फाइल कर रहे हैं वहां का इनकम टैक्स अफसर आपका कैश नहीं देखेगा, बल्कि कंप्यूटराइज प्रोसेस से देश भर के किसी भी अफसर को कैश अलर्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इससे इनकम टैक्स अफसर टैक्स पेयर को बेवजह परेशान नहीं कर सकेगा, यानी एक दूसरे का चेहरा नहीं देख पाएंगे। ठीक है दोस्तों, दूसरा क्या है, टैक्स पेयर चार्टर। इसका मकसद है करदाताओं की दिक्कतें कम करना और अफसरों की जवाबदेही तय करना, ताकि ईमानदार टैक्स पेयर को सम्मान मिले और उनकी शिकायतों का जल्द समाधान हो जाए। ये दोनों चीज़ें आज यानी 13 अगस्त से ही लागू हो गई है या शुरू हो गई है पोर्टल के ऊपर। ठीक है, तीसरी सेवा है फेसलेस अपील। नोटिस मिलने के बाद प्रोसेस को लेकर भी टैक्स पेयर को कोई आपत्ति हो तो वह अपील कर सकता है, वह भी फेसलेस प्रोसेस होगी, यानी चेहरा नहीं दिखाई देगा। अपील करने वाले और जिस अफसर के पास अपील पहुंचेगी वह दोनों एक दूसरे से अनजान रहेंगे। ठीक है दोस्तों, और यह सेवा 25 सितंबर से शुरू की जाएगी। 25 सितंबर क्यों? क्योंकि इसी दा-, इसी दिन दीन दयाल उपाध्याय का जन्म दिवस है। ठीक है दोस्तों, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हाल में ही लद्दाख पुलिस के झंडे का अनावरण किसने किया है? चार ऑप्शन है, अमित शाह, आर के माथुर, मनोज सिन्हा या श्री नरेंद्र मोदी। इसका यही सही जवाब है श्री आर के माथुर। जैसे कि आप देख रहे हैं, जम्मू और कश्मीर लद्दाख, ये दोनों केंद्र शासित प्रदेश बने। कब? 31 अक्टूबर 2019 को। जैसा कि आप इसमें देख पा रहे हैं, दो इसके जिले हैं, एक है लद्दाख और दूसरा कारगिल। गवर्नर, लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? राधा कृष्ण माथुर। तो इस पुलिस के झंडे का अनावरण किसने किया? राधा कृष्ण माथुर ने। ठीक है दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ठीक है, और एक बात बहुत ध्यान रखना दोस्तों, हेमिस, हेमिस नेशनल पार्क, पहले जब ये बार-बार पूछा गया एग्जाम में, पूछा ही जाता है, हेमिस पार्क पहले कहाँ था? जम्मू कश्मीर, क्योंकि ये दोनों एक ही थे। लेकिन अब अगर पूछा जाएगा तो कहाँ होगा? लद्दाख लिखा जाएगा। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना। चलिए हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हाल में ही भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक और महान वैज्ञानिक डॉक्टर विक्रम साराभाई की कौन सी जयंती मनाई गई? सौवीं, एक सौ इक्कीवीं, निन्यानवे या एक सौ दोवीं? तो इसका सही आंसर है एक सौ एक। चलिए देखते हैं। विक्रम साराभाई, विक्रम साराभाई का जन्म 12 अगस्त 1919 को अहमदाबाद में हुआ था। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना, 12 अगस्त 1919 को अहमदाबाद में इनका जन्म हुआ था। ठीक है, इन्होंने अपनी प्राथमिक शिक्षा यहीं से प्राप्त की, उसके बाद विदेश गए। विदेश में जब विदेश द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जब ये वापस लौटे तो उन्होंने 1947 में फिजिकल, फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी की स्थापना यानी पीआरएल की स्थापना अपने ही घर में कर दी। ठीक है दोस्तों, उसके बाद सन उन्नीस सौ बावन में, कब? उन्नीस सौ बावन में उनके जो संरक्षक थे डॉक्टर सी वी रमन ने पीआरएल के लिए एक नए कैंपस की बुनियाद रखी। ठीक है दोस्तों, और यही विक्रम साराभाई थे जिन्होंने भारत को इसरो, जो आज एक प्रमुख संस्थान है, इसरो की स्थापना के लिए राजी किया। ठीक है दोस्तों, अब डॉक्टर साराभाई ने, डॉक्टर विक्रम साराभाई ने 19, आप ध्यान रखना, 21 नवंबर उन्नीस को एक छोटा रॉकेट लॉन्च किया। कहां से किया? ये तिरुवनंतपुरम के एक छोटे से गांव थंबा, ठीक है दोस्तों, कौन सा? थंबा गए और त्रिवेंद्रम के बिशप बिशप चर्च को अधिग्रहण किया और जिसे आज जिसे आज विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर के नाम से जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं 1971 में उनके निधन के बाद देश ने पहले सैटेलाइट आर्यभट्ट को आर्यभट्ट को 19 अप्रैल 1975 को लॉन्च किया। जो हम आज टीवी देख पा रहे हैं या नेटवर्क कर रहे हैं, वो किसकी? आर्यभट्ट की ही देन है और उसको बनाने में प्रमुख भूमिका निभाई थी विक्रम अंबालाल साराभाई ने। ठीक है दोस्तों, चलिए इसी के साथ हम यहाँ समाप्त करते हैं। धन्यवाद। अगर आपको हमारा ये शो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार, जय हिंद।